Peppa और जॉर्ज का सोने का समय है। डैडी पिग उन्हें सोते वक्त कहानी सुनाएंगे। आज रात की कहानी है जादुई किला।
अरे ये तो नई कहानी है।
बहुत समय पहले की बात है, काफी दूर एक बड़ा किला था।
क्या बड़ा? सुनने में तो बड़ा नहीं लग रहा।
ओ ठीक है, काफी समय पहले बहुत दूर एक बहुत बड़ा किला था
अब ठीक है।
और अंदर बहुत ही जबरदस्त चीजें थी।
जैसे?
कलाकृतियां, बेशकीमती गुलदस्ते, अति सुंदर फर्नीचर और राजाओं जैसा स्नानघर।
और क्या?
ओ चलो देखते हैं। वहां पर भोजन कक्ष में एक बहुत बड़ा लकड़ी का टेबल खाने की कुर्सियों के साथ था और नीले रंग के नरम कुशन्स भी।
अरे वाह!
वहां पर खाना भी था, पनीर, ताज़ा सलाद और दिल जैसे आकार वाली चेरी पाई।
डैडी, आप हमें थका रहे हो या भूख लगा रहे हो?
माफ करना, कई बार मेरा पेट कुछ ज़्यादा बोलता है। कहाँ था मैं? ओ हाँ, रानी के कक्ष के अंदर बहुत ही सुंदर जामुनी और सुनहरे रंग का सिंहासन था। सिंहासन के साथ ही खजाना भी था
खजाना,
जिसे संभाल कर रखना होगा। शौचालय में मेरी सबसे पसंदीदा सुविधा है। कोई बता सकता है वो क्या है?
सिंक,
डायनासोर?
नहीं नहीं, ये राजा का एक बाथ टब था जो कि भरा हुआ था गम बॉल्स।
गम बॉल्स। हाँ, जामुनी वाली।
ठीक है, वो जामुनी रंग की गम बॉल से भरा हुआ था। राजकुमारी के कमरे में एक बड़ा नीले रंग का पलंग था, साथ में नीले रंग के तकिए भी थे।
राजकुमार का पलंग? सही, अगर राजकुमारी का पलंग नहीं होता तो यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं लगता।
मैं Peppa से मजाक कर रहा था। राजकुमारी के कमरे में एक गुलाबी रंग का पलंग था
ये अच्छा है।
और गुलाबी रंग के ही तकिए थे। ड्रेसिंग रूम के अंदर एक शानदार अलमारी थी जिसमें सारे शाही परिवारों के वस्त्र रखे हुए थे। किले के बाहर राजा और राजकुमारी के लिए एक बालकनी थी। मैं हूँ राजकुमार। यहाँ से वो अपनी सारी प्रजा को देख सकते थे। इस शाही परिवार के अपने झंडे भी होते थे जो वो किले के ऊपर लगाते थे।
अरे वाह!
वो सच में इस धरती का सबसे सुंदर किला था।
क्या वहाँ टीवी था?
क्या टेलीविजन? <laughs> अरे नहीं, ये टीवी के समय से पहले की बात है। उससे भी कुछ बेहतर था, एक आईना।
आईना टीवी से बेहतर कैसे हो सकता है?
वो एक जादुई आईना था जो हर इच्छा को पूरा कर सकता था।
ओह, काश हम इस किले में होते। हे भगवान, जॉर्ज, हम डैडी की कहानी से इस किले में आ गए। चलो कुछ और मांगते हैं। काश हम यहाँ होते।
ये चल गया। ये जादुई आईना सच में काम करता है।
ओ दोस्त, जॉर्ज पिग चाहता है Peppa फ्रॉग बन जाए।
जॉर्ज, तुम मुझे फिर से वापस वैसा बना दो, जल्दी। अब ठीक है, चलो कुछ खाते हैं, मैं बहुत भूखी हूँ। अरे यार, हमने कुछ गड़बड़ कर दी। चलो चल के नहाते हैं। ऊपर नीचे कूदो, पानी में जमकर खेलो, पानी में जमकर कूदो, छपक छपक छपक। चलो तकिए से लड़ें। वाह, चलो जॉर्ज अपने पलंग पे आराम करें।
Peppa अपने राजकुमारी वाले पलंग पर सो गई है और जॉर्ज अपने राजकुमार वाले पलंग पर।
जॉर्ज, हमें उठना चाहिए, हम खजाना देखना भूल गए। इसे खोलो और देखो, महफूज है। अरे, टेडी अंदर ही है। अब मैं राजकुमारी जैसे सिंहासन पर बैठूंगी।
ओ, जॉर्ज दुखी है क्योंकि उसे डायनासोर चाहिए।
फिक्र मत करो जॉर्ज, राजकुमारी होने के नाते मैं तुम्हारा डायनासोर ढूंढ दूंगी। मैं टेडी को यहाँ सुरक्षित रख के जा रही हूँ, तुम मेरे पीछे आओ। सिर्फ आईने से कहो, मुझे जॉर्ज के पास डायनासोर चाहिए।
अरे नहीं, जादुई आईना टूट गया।
घबराओ मत जॉर्ज, हम अपने घने जंगलों में डायनासोर ढूंढ सकते हैं। चलो बाहर देखो। जॉर्ज, तुम्हें कुछ दिखाई दिया? वहां कहीं डायनासोर होंगे। अरे, मैंने कुछ देखा।
डायनासोर?
नहीं, उससे भी बेहतर, कीचड़ का तालाब।
Peppa और जॉर्ज को मडी पडल पसंद है।
चलो कूदो। रुको, वो क्या था? ड्रैगन! अरे नहीं, हमारा खजाना! वो उसे दूसरे किले में ले जा रहा है। वो टेडी को ले गया, हमें उसे वापस लाना होगा।
जॉर्ज के पास एक तरकीब है।
रुको, मेरा इंतजार करो। जॉर्ज, ये जादुई आईना काम नहीं कर रहा। ये अलमारी, इससे मदद कैसे मिलेगी?
नाइट आर्मर, शायद इससे कुछ हो। जाओ टेडी को बचाओ। ओए ड्रैगन, मेरा टेडी वापस करो। हम अपना टेडी वापस ले लेंगे। ये बंद हो गया, अब हम क्या करेंगे? तुमने हॉर्सी ट्विंकल टोस खोज लिया, वाह! तुमने कर दिया। चलो अब उस ड्रैगन को रोको। ठीक है, अब हमें देखना है कि वो कहाँ है। Peppa, जॉर्ज, मदद करो। अरे नहीं, ड्रैगन के पास सूजी भी है। मैं आ रही हूँ सूजी, रुको। तुम बहुत बुरे ड्रैगन हो। Peppa देखो, वो मुंह से आग निकाल रहा है।
Peppa, look out! It's about to breathe fire!
बहादुर जॉर्ज वापस आ गया।
जल्दी Peppa, गुलेल चलाओ।
Quick, Peppa, use the catapult.
आह, बहुत भारी है। वाह, मैंने कर दिया, ड्रैगन को हरा दिया।
अब बहादुर जॉर्ज ने सूजी शिप को बचा लिया।
मुझे बचाने के लिए शुक्रिया जॉर्ज। सूजी, तुम उड़ सकती हो? हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं एक जादुई परी हूँ। अब मैं तुम्हें तुम्हारा खजाना वापस करती हूँ। खजाना! ये रहा टेडी। मैं तुम्हें बिना खातिरदारी के जाने नहीं दूंगी। अब ड्रैगन की बारी। आबरा का डाबरा। अरे वाह,
डायनासोर!
देखो, कहा था ना मैं डायनासोर ढूंढ के दूंगी जॉर्ज। चलो अब किले में चलें। वहां अब खजाना सुरक्षित और महफूज है। मम्मी डैडी हमारे रोमांच का विश्वास नहीं करेंगे। हम किले में खेले, हमने ड्रैगन को हराया। सुनो, अब हम घर वापस कैसे जाएंगे? पागल Peppa, हर जादुई किले में एक जादुई आईना होता है। तुम विश मांगो और घर पहुंच जाओ। पर हमारा तो टूट गया, हम घर नहीं जा सकते।
घबराओ मत Peppa, मैं उसे जोड़ दूंगी। मुझे बताओ कहाँ पर है वो। तो तुम कर सकती हो। चलो मेरे पीछे आओ। तुम्हें यकीन है कि तुम कर सकती हो? वो टूट चुका है। हाँ बिल्कुल, तुमने कर दिया। अब मैं घर जाने का और इंतजार नहीं करूंगी, क्योंकि मुझे मम्मी पापा को जादुई किले के बारे में बताना है। उन्हें आश्चर्य होगा।
और ऐसे राजकुमार और राजकुमारी ने परी को बचाया और खजाने की रक्षा की। अब तुम गहरी नींद में चले गए।
डैडी पिग, क्या बच्चे अब तक सो रहे हैं?
बिल्कुल मम्मी पिग, ये जादुई किले की कहानियां हमेशा काम करती हैं।